जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई साइड होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी, मैकपोद सीवी 200 टेबलेट दो दवाउं से मिलकर बना है, इसे श्वसन मार्क के संक्रमन के इलाज में दिया जाता है, यह संक्रमन का इलाज करता है, और माइक्रो औरगनिजम को आगे बढ़ने और फैलने से रोक बताय गए डोस से अधिक न लें क्यूंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुकसान दायक असर हो सकता है, अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं, तो याद आने पर इसे तुरंत लें, अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं, तो भी इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहि इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है, इस दवा के कुछ सामाने साइड एफेक्ट में चली आना, उल्टी, डायरिया, दस्त, इंडाइजेशन आदी हैं, अगर इन में से कोई भी साइड एफेक्ट बढ़ जाते हैं, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए, अगर आपको किसी अलजिक रियेक्शन, चिकते, खुजली, सूजन, सांस, फूलना, आदी का अनुभव होता है, तो आपको तुरंत चिकित्सकिया मदद लेनी चाहिए, इस दवा को लेने से पहले, अगर आप किसी भी स्वास अपने डॉक्टर को बताना चाहिए, गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए, शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है, आमतोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की चमता को प्रभावित नहीं करता है, लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही है, तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए, ठीक होने की रफतार बढ़ाने के लिए आपको पर्यापत आराम करना चाहिए, साथ ही सेहत के लिए अच्छा आहार भी लेना चाह आपके शरीर पर इस दवा के असर को जानने के लिए आपका डॉक्टर कुछ लेबोरेटरी और डाइगनॉस्टिक टेस्ट के लिए कह सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद